दोस्तों मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप एक samsung का फ़ोन यूज़ करते हैं, आपका जो है टच अच्छे से वर्क नहीं कर रहा, आपका टच जो है अच्छे से काम नहीं कर रहा, जैसे अपने फ़ोन को यहाँ पे जैसे टच अपना यहाँ पे देख सकते हैं, अपना टच कर रहे हैं, किसी भी यहाँ पे कोई भी काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, तो आपका टच जो है अच्छे से वर्क नहीं कर रहा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने जो है touch sensitivity को जो है कैसे फास्ट कर पाएंगे, अपने टच सेंसर को जैसे तुरंत सा जैसे मेरा देख सकते हैं बिल्कुल मेरा स्मूथ काम कर रहा है। तो आपके samsung का फ़ोन में अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो अपने एक आपको सेटिंग करना है, आपको कौन सा सेटिंग ऑन करना है मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे चैनल पे आपको अपडेट से रिलेटेड और सेटिंग से फीचर से रिलेटेड जानकारी आपको देखने को मिलते रहते हैं। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे सेटिंग कैसे करना है। आपको आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर। यहाँ पे सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको एक सेटिंग के अंदर जाना है, जो कि एक डिस्प्ले का सेटिंग आपको देखने को मिलेगा आपके samsung के फ़ोन के अंदर। तो इसके अंदर चले आना है। इसके अंदर आने के बाद आपको सिंपली आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको नीचे आना है। तो नीचे आने के बाद आपको देखने को मिलेगा एक यहाँ पे सेटिंग देखने को मिलेगा आपको touch sensitivity का। यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिला है touch sensitivity का। तो सिंपली आपको इसे ऑन करना है, आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपका टच जो है अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, रुक रुक के काम कर रहा है, मतलब अच्छे से काम नहीं कर रहा, स्मूथ काम नहीं कर रहा, तो आपको सिंपली आपको डिस्प्ले वाले ऑप्शन में आना है, आपको touch sensitivity को सिंपली यहाँ से इनेबल कर देना है। देख सकते हैं मैं जैसे यहाँ पे इनेबल कर दिया हूँ, ये ब्लू कलर का हो चुका है। जैसे यहाँ पे ये बंद रहेगा तो आपको सिंपली इसे ऑन कर देना है, ब्लू कलर का कर देना है। आपको कैमरे में अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है इसका कलर, तो आपको कर देना है इसको ऑन। तो ऑन करने के बाद आप देखेंगे जैसे ही बैक जाएंगे, अपने फ़ोन से बाहर निकलेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो है आपका टच पहले से काफ़ी अच्छा वर्क करेगा, काफ़ी अच्छे से काम करने लगेगा। तो ये काफ़ी फीचर जो है कमाल का है, आपको खुद ब खुद आपको पता चल जाएगा कि मेरा टच जो है अच्छे से काम करने लगा। अगर आपका ये फीचर और ये वीडियो आपके हेल्पफुल हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं लेकिन मेरा वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लेना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही आपको फीचर्स रिलेटेड वीडियो देखना है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।